हेलो, नमस्ते, welcome to ETC Online। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर packing. देखिए, ये जो चैप्टर है क्लास नाइन्थ में पहले एक नॉवल चलती थी, उस नॉवल का नाम था Three Men in a boat, जो Jerome के Jerome की बेस्ट सेलर थी, यानी बहुत ही अच्छी नॉवल इसे माना जाता था। अभी जब से ये कोर्स चेंज हुआ है वो नॉवल तो हमारे कोर्स से हट गई है, लेकिन उसी नॉवल का एक एक्सट्रैक्ट इस चैप्टर में बताया गया है packing में। तो ये चैप्टर उसी नॉवल से लिया गया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग, साथ ही साथ ह्यूमरस चैप्टर भी है। तो इस चैप्टर को पूरा जानने के लिए बने रहिए ETC Online के साथ। तो आइए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स लिख रखे हैं, इन पॉइंट्स को आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और लिख भी सकते हैं। ये सारे पॉइंट्स आप लोगों की हेल्प करेंगे स्टोरी को फ्रेम करने में, स्टोरी के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको याद रखने में। तो मैंने यहाँ सारे पॉइंट्स लिख लिए हैं जिससे कि कोई भी पॉइंट मैं भी ना भूलूं और आप लोगों के लिए भी वो ज़्यादा इजी हो जाए। तो स्टोरी की स्टार्टिंग होती है, तीन मैन होते हैं, तीन आदमी होते हैं, वो ट्रैवलिंग के लिए जा रहे होते हैं और उन तीनों का नाम होता है, एक ऑथर होता है जिसका नाम होता है Jerome, एक हैरिस होता है और एक होता है जॉर्ज। ये तीनों फ्रेंड्स होते हैं। सामान इधर उधर बिखरा हुआ है। जब भी हम लोग कहीं घूमने के लिए जाते हैं ऑब्वियसली packing करते हैं, तो ये ही packing ये लोग एक्चुअली करने वाले थे और packing कर भी रहे थे इनफैक्ट। तो जो ऑथर होता है वो स्टार्ट करता है और वो बोलता है, अरे ऐसे थोड़ी packing होती है, मैं बताता हूँ कैसे packing होती है, मैं करता हूँ packing. अब इतना सुनते ही जो दोनों दोस्त हैं, जो दोनों फ्रेंड्स हैं, वो दोनों आ जाते हैं, हाँ हाँ तुम करो packing. और ऑथर ये देखकर बहुत ज़्यादा डिसपॉइंट हो जाता है, क्योंकि ऑथर तो चाहता था कि वो इस जॉब को बॉस करे, यानी बॉस की तरह बैठा बैठा सिर्फ और सिर्फ इंस्ट्रक्शन देता जाए कि यार packing ऐसे करो ऐसे करो, लेकिन यहाँ पे तो पूरा का पूरा काम ही, पूरी की पूरी जिम्मेदारी packing की उसके ऊपर आ गई है। बहुत ज़्यादा इरिटेटेड हो जाता है वो। लेकिन फिर उसे याद आता है कि एक बार वो एक ऐसे आदमी के साथ रहा भी था जो आदमी सिर्फ इंस्ट्रक्शन देता रहता था, खुद तो बैठ जाता था अ, सोफे पे आराम से मज़े से बैठ जाता था और इंस्ट्रक्शन देता था कि भाई ऐसे ऐसे काम कर, जिससे वो बिल्कुल नफरत करता था। और आज भी वैसे ही हो रहा है, दोनों दोस्त तो आराम से बैठे हुए हैं और मज़े से ये इधर मज़े से बैठे हुए हैं और इधर ये बेचारा packing कर रहा है, ऑथर packing कर रहा है। अब ऑथर ने जितना packing में सोचा था उससे भी ज़्यादा लंबा समय लगता है। उसने तो सोचा था कि भाई ठीक है चलो packing में मुझे महारत हासिल है, मैं बहुत कम टाइम में packing कर लूँगा, लेकिन जितना उसने सोचा था उससे भी काफ़ी ज़्यादा समय उससे लग जाता है। अब जो हैरिस होता है, जब ऑथर पूरी packing कर चुका होता है, उसे बंद कर चुका होता है सूटकेस को या बैग को, उसके बाद में हैरिस बोलता है, अरे तुमने बूट्स तो रखे ही नहीं, बूट्स के बारे में उसे याद दिलाता है, अरे तुमने बूट्स तो रखे ही नहीं। फिर ऑथर Jerome इधर उधर देखता है बूट्स के लिए, तो बूट्स उसे पड़े हुए दिखाई देते हैं। अब इस पर वो, वो और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है हैरिस पे और सोचता है कितना नालायक इंसान है, इतनी देर से मैं पैकिंग कर रहा हूँ तब से मुझे याद नहीं दिला सकता था कि बूट्स रखे हुए नहीं है, अब याद दिला रहा है जब पूरा सामान मैंने पैक कर दिया और बैग को भी पैक कर दिया तब। खैर किया क्या जा सकता था, दोबारा बैग को खोलता है, अनपैक करता है अपना दोबारा सामान और वापस से बूट्स उसमें डालता है। अब जब वो बूट डाल के पैक कर ही रहा होता है उसी समय उसे याद आ जाता है कि यार मैंने अपना टूथब्रश रखा या नहीं रखा। हमेशा इस बात के लिए वो परेशान होता था, हर बार जितनी भी बार वो ट्रैवलिंग के लिए जाता था टूथब्रश रखना हमेशा भूल जाता था। फिर रात को उसे डरावने सपने आते थे कि यार मैंने अपना टूथब्रश रखा या नहीं रखा। अगले दिन उठकर भी फिर वो ब्रश कर लेता था और फिर भूल जाता था ब्रश को वापस रखना। फिर आधे रास्ते में जाता, रास्ते में जाते जाते फिर उसे याद आता, फिर वो भाग के वापस आता था और जो टूथब्रश होता था उसे हैंडकरचीफ में लपेट कर अपनी पॉकेट में रख के और फिर स्टेशन जाता था, लेट हो जाता था। तो टूथब्रश उसके लिए हमेशा एक परेशानी वाली बात होती थी। अब वो वापस से उस बैग को खोलता है, सब जगह ढूंढ लेता है, सा, सारी की सारी जगह ढूंढ लेता है, उसे दूसरी ब्रशेस मिल जाती है। हैरिस और जॉर्ज की ब्रश उसके हाथ में 18 बार आती है, 18 टाइम्स, लेकिन खुद की ब्रश इसे मिलती नहीं है। बुरी तरह से पागल हो जाता है वो, बुरी तरह से परेशान हो जाता है, लेकिन लास्ट में कहीं जाकर उसे अपनी ब्रश भी मिल जाती है और वो ब्रश उसे कहाँ मिलती है? बूट्स के अंदर। खैर लास्ट में जब ब्रश मिल जाती है, चैन की वो सांस लेता है और फिर जॉर्ज उसे बोलता है कि यार तुमने सोप तो रखा ही नहीं, साबुन तो तुमने रखा ही नहीं। अब इस पे हैर अब इस पे ऑथर और ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और ज़्यादा परेशान होता है और वो बोलता है कि बाहर में गया सोप, बाहर में गया साबुन, कोई ज़रूरत नहीं है साबुन रखने की, वहाँ से अपन लोग नया बाय कर लेंगे। अब जो पैक हो गया बस उतना ही आइटम इनफ है। उस उसके बाद में उसे याद आता है कि यार उसने तो अपना स्पेक्टिकल्स भी पैक कर दिया, उसने अपने चश्मे भी पैक कर दिए। अब चश्मा पैकिंग में उसने सूटकेस में पैक करके रख दिया और उसकी उसे ज़रूरत थी, तो दोबारा से वो वापस से सामान को खोलता है और वापस से सामान को खोलता है, फिर अपना स्पेक्टिकल्स निकालता है और ऐसा करते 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 उन्हें लगभग दस बज के पाँच मिनट हो जाते हैं, टेन फाइव हो जाते हैं, मतलब काफ़ी रात हो जाती है। अब उन्हें याद आता है कि यार ट्रैवलिंग के लिए हम लोग के पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, सिर्फ ट्वेल्व आवर्स ही बचे हुए हैं, तो इतना हम लोग थक भी चुके हैं, अब हमें रेस्ट करना चाहिए। लेकिन पैकिंग कहाँ कंप्लीट हुई थी यार, उसमें अभी हैम्पर्स बचे हुए थे। अच्छा हैम्पर्स क्या होता है? जो खाने पीने का छोटा मोटा जो सामान होता है, उनका जो बैग होता है, जो बैगेज होता है, उसे हम हैम्पर्स बोलते हैं। हैम्पर्स बचे हुए थे। अब ऑथर तो परेशान हो गया था, तो जॉर्ज और हैरिस बोलते हैं एक काम कर यार, तू थक गया, तू परेशान हो गया, तो तू आराम से रेस्ट कर, ये जो पैकिंग है ये हम लोग कर लेते हैं। अब ऑथर को मज़ा आता है, वो सोचता है कि चलो इतनी देर से ये आराम से बैठे हुए थे, अब मैं आराम से बैठूंगा और इनको देखता हूँ, और मुझे पता है कि ये बहुत गंदी पैकिंग करते हैं, तो अब सबसे ज़्यादा परेशानी खड़ी होने वाली है।
खैर पैकिंग स्टार्ट होती है। कौन करता है? जॉर्ज और हैरिस पैकिंग स्टार्ट करते हैं और स्टार्टिंग में ही श्री गणेश कर देते हैं एक कप को तोड़कर, यानी स्टार्टिंग में पैकिंग करने से पहले ही सबसे पहले एक कप तोड़ देते हैं। मतलब बहुत गंदे थे वो लोग पैकिंग करने में, तो कप टूटने से शुरुआत होती है। उसके बाद में अब अच्छा पैकिंग तो गंदे तरीके से करते थे, दिमाग भी नहीं लगाते थे, मतलब दिमाग भी उनका घुटनों में था। तो टमेटो होता है, टमाटर होता है, उसके ऊपर स्ट्रॉबेरी जैम रख देते हैं। अब यार टमेटो ऑब्वियसली सबसे ऊपर रखा जाना चाहिए, उसके ऊपर वो लोग हैवी आइट-, हैवी आइटम रख देते हैं, स्ट्रॉबेरी जैम, और उससे होता क्या है, पिचक जाता है, पूरा टमेटो पिचक जाता है। और फिर वो देखता है, जो ऑथर है वो देखता है जॉर्ज और हैरिस उस टमेटो को स्पून से बाहर निकाल रहे हैं, कर ही क्या सकते थे इसके अलावा। तो ये देखकर वो मन ही मन बहुत बहुत ज़्यादा खुश होता है, उसे हंसी भी आती है, लेकिन वो कुछ बोलता नहीं है, मज़े ले रहा था। इतनी देर तक बैठे बैठे अभी तक वो लोग मज़े ले रहे थे इसके, अब ये बैठा बैठा उन लोगों के मज़े ले रहा होता है। अब इतने पे काम नहीं हुआ भाई, अभी तो इन्होंने शुरुआत की है पैकिंग करने की, अभी तो आगे आगे देखते जाओ क्या होता है। थोड़ी देर बाद जॉर्ज चलता हुआ जाता है और बटर के ऊपर पैर रख देता है, जो बटर होता है उस पर पैर रख देता है, उसकी पूरी स्लीपर बटर में हो जाती है। जैसे तैसे करके बड़ी मुश्किल से वो अपनी स्लीपर से बटर को स्क्रेप ऑफ करते हैं, उतारते हैं उसे। और जो ऑथर होता है वो उन्हें देख रहा होता है और हंस रहा होता है मन ही मन। अब जॉर्ज और हैरिस, हैरिस बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और इरिटेट भी हो जाते हैं कि यार देखो वहाँ बैठा बैठा हंस रहा है नालायकों की तरह, ये नहीं इधर आके हेल्प करवा दे। लेकिन अब टर्न ऑथर का था हंसने का और मज़े लेने का। खैर लास्ट में आ, पैकिंग करते करते बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं वो लोग, एक्साइटेड भी हो जाते हैं और कभी इस सामान के ऊपर बैठ जाते थे, कभी उस सामान के ऊपर, और सामान के ऊपर ही बैठ जाते थे तो उन्हें पैकिंग करने वाला सामान भी नहीं मिलता था। मतलब जो चीज़ उन्हें पैक करनी थी वो चीज़ उन्हें अल्टीमेटली मिलती ही नहीं थी, क्योंकि उसके ऊपर तो वो खुद बैठ जाया करते थे। तो बहुत बुरी तरह से परेशान होते हो जाते हैं। अब लास्ट में एक एक करके सारे सामान का नंबर लेते हैं। पहले तो देखो टमेटो का नंबर ले लिया, टमाटर का कचूमर बनाई दिया, उसके बाद में बटर को, बटर के ऊपर स्लीपर इन्होंने रख दी, लेकिन बटर का नंबर यहाँ पे ख़त्म नहीं हुआ, उसका नंबर तो चलता रहता है। अब कैसे चलता रहता है, अब देखो जितनी भी चीज़ें थी वो इतनी आसानी से उन लोगों को नहीं मिल नहीं मिलती है। अब वो जो पाइज, पाए, पाए मतलब होता है केक होता है, हम लोग केक या फिर किसी तरह की पेस्ट्री वगैरह कुछ मान सकते हैं, उसे नीचे रख देते हैं भारी सामान के नीचे, और भारी सामान ऊपर रख देते हैं, पिचक जाती है बेचारी, कचूमर निकल जाता है पाइस का भी, केक का भी कचूमर निकल जाता है। फिर लास्ट में बटर के साथ वाली इनकी परेशानी अभी ख़त्म नहीं होती। अब बटर को भी कहीं तो सेट करना था, तो केटल में बटर को डालने की कोशिश करते हैं। अब यार केटल इतनी सी होती है, मुंह उसका छोटा सा होता है, उसमें बटर को जैसे तैसे करके ठूसते हैं, लेकिन ऑब्वियसली जा तो पाता ही नहीं है बटर, थोड़ा बटर अंदर चला जाता है, थोड़ा बाहर ही रह जाता है। फिर परेशान हो जाते हैं। अब जो अंदर बटर चला गया था वो वापस बाहर नहीं आता। परेशान होकर इधर उधर बटर को रख देते हैं। और बटर को कहाँ रख देते हैं? वो रख देते हैं एक चेयर के ऊपर। बटर को एक चेयर के ऊपर रख देते हैं। और जैसे ही बटर को चेयर पर रखते हैं, परेशान तो होते ही है, आधा दिमाग तो ख़राब हो जाता है। हैरिस आके उस बटर पे बैठ जाता है। अब हैरिस बटर पे बैठ जाता है। अब भाई बटर तो सबको पता है, चिपकने वाली चीज़ होती है। हैरिस के बैठते ही उसके पैंट पे, उसके ट्राउजर्स पे बटर चिपक जाता है। अब हैरिस जैसे खड़ा होता है और बटर को पैक करने वाला होता है, देखता है टेबल पे तो, चेयर पे तो बटर ही नहीं है। पूरे कमरे में इधर उधर ढूँढने लग जाते हैं, एफ I R वगैरह लिखवा देते हैं, सारी जगह ढूंढते हैं, लेकिन बटर तो कहीं मिलना ही नहीं था। अब दोनों बोलते रहते हैं कि यार कितनी अजीब बात हुई, आज पहली बार ऐसा देखा, अभी अभी बटर मैंने यहाँ रखा था, तुम्हारे सर की कसम खा के कह रहा हूँ, बटर मैंने यहीं रखा था, पता नहीं कहाँ गया। अब इस पे जॉर्ज बोलता है हाँ हाँ बिल्कुल मैंने भी देखा था यार, तुम्हें बटर यहीं पे रखते हुए देखा था और पता नहीं बटर कहाँ गया। अब ये जो ऑथर है ये सब देख रहा होता है, इसे पता होता है कि भाई उसके पैंट के पीछे चिपका हुआ है बटर, लेकिन फिर भी कुछ नहीं बोल रहा होता है, बस मन ही मन मुस्कुरा रहा होता है, मन ही मन हंस रहा होता है, मजे ले रहा होता है। लास्ट में इधर उधर घूमते हैं और घूमते घूमते बोलता है चल तू इस वाली डायरेक्शन में जाके बटर को ढूंढ, मैं इधर जाता हूँ। दोनों दोनों इधर उधर जाते हैं, लास्ट में ढूंढते ढूंढते वापस कमरे के सेंटर में आ जाते हैं और फिर परेशान हो जाते हैं। फिर इधर उधर ढूंढ रहे होते हैं। अब अचानक से हैरिस के पीछे जैसे ही जॉर्ज जाता है तो उसे हैरिस के पीछे बटर मिल जाता है। बोलता है ओ माय गॉड, मैं इसे कहाँ कहाँ ढूंढ रहा हूँ और ये यहाँ है। हैरिस फिर घूमता है, कहाँ कहाँ है? वो बोलता है अरे दो मिनट शांति से खड़ा रहा है। फिर वो उसके पीछे से बटर उतारता है और बोलता है कि देखो बटर तो यहाँ पे चिपका हुआ पड़ा था। खैर लास्ट में जैसे तैसे बटर हैरिस के ट्राउज़र पे मिल जाता है और उसे टी पॉट में पैक कर दिया जाता है। अब असली परेशानी अब स्टार्ट हुई थी। अब एंट्री होती है एक नए कैरेक्टर की जिसका नाम था मॉन्टमोरेंसी। अब ये मॉन्टमोरेंसी कौन था? ये इन लोगों का एक डॉग था, पालतू डॉग, पेट डॉग था। और ये इतना ज़्यादा परेशान करता था, इतना ज़्यादा बदमाश था, ऐसे लगता था ये शैतान का दूसरा अवतार है। धरती पे अगर इसका जन्म हुआ है तो सिर्फ एक ही रीज़न की वजह से हुआ है और वो रीज़न है दूसरों को परेशान करना, मैस क्रिएट करना। मतलब बहुत बदमाश था, हद से ज़्यादा बदमाश था। तो वैसे ही बेचारे पैकिंग में इतनी देर से परेशान हो रहे होते हैं, ऊपर से ये शैतान का नाना और आ जाता है मॉन्टमोरेंसी। इधर आके पहले तो इधर उधर की चीज़ों पे बैठ जाता है, परेशान करता है। अब ये जो मॉन्टमोरेंसी होता है ये एक ऐसा कैरेक्टर था, एक ऐसा डॉग था, एक ऐसा कुत्ता था जिसे वास्तव में जब तक कोई डांट के भगा ना दे या जब तक इसके सिर पे दो चार जूते ना पड़ जाए तब तक इसका दिन शुभ नहीं होता था। मतलब इतना बदमाश कुत्ता था, इतना बदमाश डॉग था ये। ये आ जाता है और उनकी परेशानी को और बढ़ा देता है। कैसे बढ़ा देता है भाई? जब वो पैक करने के लिए जो भी आइटम ढूंढ रहे होते उसी पे जाके बैठ जाता, फिर वो आइटम उन्हें मिलता नहीं था। इधर उधर ढूंढ ढूंढते बाद में वो मॉन्टमोरेंसी अपने पीले पीले दांत दिखाते हुए खड़ा होता था और आइटम उसके नीचे से ही मिलता था। तो यानी जब भी जिस आइटम की ज़रूरत होती थी उसी पे आके वो बैठ जाया करता था।
कोई भी आइटम को पैकिंग करते करते इधर उधर ढूंढ रहे होते हैं किसी आइटम को, तो बीच में हर बार अपनी नाक घुसा देता था और हर बार उसकी गीली गीली सी नाक बीच में आ जाती थी। बहुत बुरी तरह से परेशान कर देता है, हर बार अपनी नाक बीच बीच में घुसा देता है। अब इतने पे नहीं रुकता, वहाँ पे लेमन्स पड़े हुए होते हैं, नींबू पड़े होते हैं। तो मॉन्टमोरेंसी इस तरह से दिखावा करता है कि जो लेमन है ये लेमन नहीं है, ये रैट है, और उनके पीछे पीछे भागने लग जाता है, दौड़ने लग जाता है कि जैसे उनमें से किसी रैट को पकड़ के मार ही देगा। और लास्ट में तीनों रैट्स को मार भी देता है, यानी तीनों नींबुओं को कुचल भी देता है बुरी तरह से। अब भाई इतना इतना देखकर अब तो अपना आपा खो देता है, अब तो परेशान हो जाता है हैरिस। और हैरिस क्या करता है, फ्राइंग पैन लेकर उसके पीछे भागता है और फेंक के उसे मारता है। तब जाके मॉन्टमोरेंसी से उसे छुटकारा मिलता है। अब हैरिस ऑथर के ऊपर इल्ज़ाम लगाने लगता है कि यार तूने इस डॉग को इतना सिर पे चढ़ा रखा है, इतना ज़्यादा बदमाश ये तेरी वजह से ही बन रखा है। उस पर वो बोलता है कि भाई मैं क्या करूं इसमें, ये इतना बदमाश है तो ये तो पैदा ही बदमाश हुआ है, इसका तो जन्म ही बदमाशी करने के लिए हुआ है। खैर लास्ट में करते करते जैसे तैसे पैकिंग पूरी होती है और अब बारह बज के पचास मिनट हो जाते हैं। हैरिस पैक किए हुए बैग के ऊपर बैठ जाता है और बाकी जो दोनों फ्रेंड्स होते हैं वो बोलते हैं अरे देखो कोई सामान टूट ना जाए। बोलता है अब कुछ भी टूटे यार, मैं तो परेशान हो गया, अब अगर कुछ टूट रहा है तो उसे टूट जाने दो। खैर लास्ट में फिर वो लोग बोलते हैं चलो अब बहुत रात हो गई है, अब हम लोगों को सोने के लिए जाना चाहिए। अब हैरिस को भी उस रात हमारे साथ ही सोना था, तो हम लोग टॉस करते हैं और हैरिस का जो टर्न आता है वो मेरे साथ सोने के लिए आता है। फिर मुझसे पूछा जाता है कि भाई बेड के इनसाइड सोना है, यानी बीच की तरफ सोना है, अंदर की तरफ सोना है, या फिर बाहर वाले कॉर्नर वाले तरफ तुम्हें सोना है। और मैं डिसाइड करता हूँ, मैं यानी ऑथर डिसाइड करता है कि उसे बीच की तरफ सोना है, यानी उसे अंदर की तरफ सोना है। अब हैरिस बोलता है खैर ये तो अजीब सी बात है, खैर फिर भी चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम्हें वहाँ सोना हो तो। अब इस पर दोनों डिसाइड करते हैं कि कल सुबह कितनी बजे उठना है। जॉर्ज बोलता है अच्छा तो तुम दोनों मुझे बताओ कल सुबह तुम लोगों को कितनी बजे उठाना है। तो इस पर हैरिस तो बोलता है कि भाई सात बजे उठा देना, और ऑथर बोलता है कि यार छः बजे उठा देना क्योंकि सुबह उठ के कुछ लेटर्स भी लिखने हैं। फिर दोनों में बहस होने लग जाती है, एक बोलता है छः बजे उठाना, एक बोलता है सात बजे उठाना। दोनों बहस करते रहते हैं, बहस करते रहते हैं। लास्ट में एक कंक्लूजन पे पूछते हैं और बोलते हैं चल ठीक है, ना तेरी ना मेरी, एक काम करते हैं साढ़े छः का डन करते हैं, साढ़े छः बजे उठ जाते हैं। और वो लोग जॉर्ज को बोलते हैं एक काम करना यार साढ़े छः बजे उठा देना। जॉर्ज की तरफ से तो कोई जवाब ही नहीं आता। अब बाद में वो जॉर्ज के पास में जाके देखते हैं तो क्या देखते हैं, वो तो लुढ़क चुका है, यानी वो तो सो चुका है। अब इस पर यहीं तक उन लोगों की बदमाशी ख़त्म नहीं होती। वही बात, हर एक दोस्त कमीना होता है, ज़्यादा कमीने थे ये थोड़े।
वो लोग क्या करते हैं कि जॉर्ज के बेड के पास में एक बाथ टब ले जा ले जाकर रख देते हैं, उसमें पानी भर देते हैं और ये सोचते हैं कि जैसे ही जॉर्ज सुबह उठेगा, उठते ही सीधा धड़ाम से इसमें गिर जाएगा और उससे हमारी भी आंख खुल जाएगी। और इसी के साथ फिर वो लोग सोने के लिए चले जाते हैं और इसी के साथ ये स्टोरी भी एंड हो जाती है। तो आई होप आप लोगों को ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। इस स्टोरी का कोई कंक्लूजन नहीं है, बस सिर्फ ये एक नॉवल जिसका नाम था Three Men in a boat, उससे लिया गया एक एक्सट्रैक्ट है packing. और जैसे इस चैप्टर का नाम है packing, उसमें ये पूरी स्टोरी उसी के बेसिस पे चल रही है, यानी packing पे ही चल रही है, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक packing पे ही चलती रहती है। आई होप आप लोगों को स्टोरी अच्छी लगी होगी, स्टोरी समझ में भी आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चन, डाउट, सजेशन या इश्यू है तो नीचे जो कमेंट बॉक्स है आप लोगों के लिए बनवाया हुआ है, उसमें आप लोग अपने कमेंट्स ड्रॉप कर सकते हैं। मैं ट्राई करूंगा उनका जल्द से जल्द आंसर करने की। तो इसी तरह के और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए बने रहिए ETC Online के साथ। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए have a good day, take care, bye bye. जय हिंद, जय भारत।